कि अलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और अपने ब्यस्त जीवन स्टेक पुस्ट समय निकाल कर अपने पढ़ाई पर भी ध्यान दे रहे होंगे जैसे कि आप लोग को पता है कि हमारा कंप्रिटिव यूग इतना संगर समय होता है इ इसमें हमें अपने इवन सी कुछ खास समय निकाल कर अपने करियर पर ध्यान देना होता है और आपका समय बहुत ही गोल्डेन होता है आसकर के उस वक्त जब भेकैंसी बहुत ही कम आ रहे हो और एप्लिकेंट बहुत जादा हो जस्ट उसी तरह से भगवान तो एक ही होते है लेकिन चाहने वाले करोरों अरवो होता है इसके सर पर भगवान का हाथ पढ़ जाए कहना मुश्किल है लेकिन हर भक्त भगवान की चौकट पर अपने उमीद से जाता है कि हमें भगवान देख रहे हैं ठीक उसी तरह से हम लोग भी अपने करियर के लिए काफी कुछ मसक् करते हैं और आज से करतार कोचिंग सेंटर के माध्यम से हम लोग का जो कमभाइन के लिए कितनी भी वन्डेग जामिशन होता है उसके लिए जो हम लोग इसका पॉर्शन निर्धारित करते हैं जिसमें आर्ट सेक्षन और साइन सेक्षन होता है उसमें हम आपके समझ प्रस्तुत कर रहे हैं हिस्ट्री हिस्ट्री प्रसुत कर रहे हैं और हिस्ट्री में क्या हम लोग देखेंगे इन सारी बातों को हम लोग अस्तर से जिपन करते हैं हिस्ट्री क्या है हिस्ट्री यह हम लोगों को निर्धारित करता है, निर्धारित करता है, तो हिस्ट्री को हम लोग शुरू करते हैं, जैसे कि आपको पता है, कि हिस्ट्री का रेंज जो होता है, वो लगभग 25, 2500 BC to 1947 AD के बीच होता है, लेकिन इस हिस्ट्री का जो हमारे लिए कमपेटिव ज़रूरी होता है, समझना, वो ये होता है, कि इसका रेंज जो होता है, वो तीन भागों में हम लोग बांट करके करते है जैसे कि फॉस्ट जो होता है, वो उस रेंज में 2500 BC से ले करके, लगभग 1260 AD तक का पिरियड आता है, दूसरा पिरियड जो होता है, वो लगभग 1770 AD तक आता है, और तीसरा पिरियड जो होता है, वो 1707 से ले करके, 1947 AD तक आता है, ठीक है, यही तीनो सेक्षन से हम लोग का सवाल पूछा जाता है, लेकिन हिस्टी का जो यहां से पहले बाला भी एक सिक्षन होता है, ठीक है, यह फर्स्ट वा, यह सकेंड हुआ, और यह थार्ड हुआ, तो य यहां से पहले काभी एक काल होता है, जिसको हम लोग डिटेल से पढ़ते हैं, लेकिन इसको हम लोग सिर्फ अभी सिर्फ इसका नाम जानते हैं, कि कहां से उस हिस्ट्री को क्या काते हैं, तो पचीश सो बीची से पहले बाला, पिफोर टूइंटी फाइपाइफ जाता है प्राग्यति हासिक काल प्राग ए टी हासिक काल कहा जाता है और प्राग्यति हासिक काल जो है वह प्री इस्ट्री का पार्ट होता है जिसकी सुरुवाद स्टून एज से होता है इस्टून एज से होता है ठीक है तो इस्टून एज का भी हित्यास हमारे मानब के लिए बहुत जोरड़ी है यहां से भी कुछ सवाल पूछे जाते हैं वो सवाल क्या है उन सब को हम लोग अस्तर बाइस्तर स्टेप बाइस्टेप देखेंगे लेकिन हम लोग का जेनरल कंपरिशन में जो पूछनी का जो सबसे ज्यादा के लॉट आफ कोसंस का जो एरिया होता है वह सबसे ज्यादा ट्वेंटी फाइव हंडेड़ बीसी टू टीक है नाइंटीन हंडेड़ पोटी सेवन एडी के बीच का ही होता है इन सारी इतिहास को पढ़ने में हम लोग को लंबा सफर चुररी है एक दूसरे का साथ रहना लेकिन इसमें सबसे पहले हम लोग को शुरू करते हैं इस सेक्शन को नहीं जिसको आधूनिक भारत का इतिहास कहा जाता है आधूनिक जरत का कि ए्तिहास होता है आधूनिक भारत का इतियाग वैसे आपको यह भी बता दू इसको मर्धे कालीन अरत इतिहास है और इसको पराचीन भारत का इतिहास होता है. तो इतिहास का चार सेक्षन हो गया. एक प्रागेती हासी काल ए नम्मर को कॉंड कर दिए दूसरा हो गया प्राचीन भारत का इतियास तीसरा हो गया ठीक है मद कालीन भारत का इतियास और चौथा डी नम्मर में हुआ आधुनिक भारत का इतियास अब इसमें क्या होता है कि इतिहास को जानने का जो source है वो पूरी तरह से क्या है इतिहास को जानने का दो source होता है एक होता है archaeological source और एक होता है literacy source इसमें जो जानने का source है वो पूरी तरह से archaeological source है इसमें कोई भी लिखे सूचना नहीं होती है अगर होती भी है तो उसमें पढ़ने योग नहीं होता है इ इस्टोन एज को हम लोग सीधे एक तरह से पुरातात्विक आधारों पर जानते हैं, जैसे कि इंस्क्रिप्शन के माध्यम से, कौाइन्स के माध्यम से, उसके प्राप्त मूर्तियों के माध्यम से, प्राप्त अवसेश या फोसिल जो होता है, जिवासम जो होता है, उसके माधिम को आधार बना करके देखते हैं लेकिन एतिहासी काल में जो दो इतिहास मुखरूप से होता है तीन इतिहास प्राचीन भारत का इतिहास मदकालीन भारत का इतिहास और आधुनिक भारत का इतिहास इस पूरी इतिहास को हम लोग क्या करते हैं इसको लिटरेशी सोर्स के मादम से पढ़ते हैं जानते हैं तो निशित तोर पर एक और बेसिक जानकारी हम बता दें ठीक है कि प्राग्यति हासिकाल प्राचीन भारत का इतिहास मद कालीन भारत का इतिहास और आधूनिक भारत के इतिहास के बाद भी एक और भारत के रिफ्रेंस में इतिहास को हम लोग इतिहास का सेक्षन होता है ठीक है वो विश्व इतिहास क्या कहलाता है ठीक है एक तरह से कह सकते हैं विश्व इतिहास वह एक प्रकार का भारत के रिफ्रेंस में जो घटनाई होती है उसी के बारे में हम लोग जानते हैं जैसे कि फॉस्ट वर्ड वार हुआ सेकेंड वर्ल वार हुआ इंपारलीज में जिसको समराजवाद करते हैं तो इन सारी बातों समाजवाद हुआ ठीक है बिश्व क्या करते हैं कि एक तरह से हम लोग इसको पीरियर में बाट से हैं जैसे कि इसको तीन सेक्षन में बाट देते हैं एक होता है इस प्री इस्टॉरिक प्री हिस्ट्री इसके होता है प्रोटो हिस्ट्री प्रोटो history और एक होता है historic इसकोzego कहा जाता है तो historic age जो होता है उसमें सारी कि सारी जानकारी लिखित और पढ़ने योग होता है proto-history में लिखित जानकारी तो होता है लेकिन उसे हम लोग पढ़ नहीं पाते हैं और pre-history में वो इतिहास होता है जिसके कोई जानकारी लिखित रूप से नहीं होता है आर्केलोजिकल सोर्सिज के आधार पर इतिहास को हम लोग जानते हैं तो हमारा आज से सुरू हो रहा है यहाँ पर मद्ध कालीम के बात का इतिहास आधुनिक भारत का इतिहास जो 1707 से लेकर के 1947 के पीरियर होगा तो निशित तोर पर आगे हम लोग बढ़ते हैं और आगे हम लोग कहां से पढ़ेंगे तो यहां से पढ़ते हैं आगे बढ़ा करके हम लोग देखते हैं ठीक है कि मद्ध काल का इतिहास को मद्ध कालीन खारत का इतिहास को करते हैं ठीक है तॉरी मद्ध काली नहीं पढ़ें आज के देट में ठीक है किसको पढ़ें कि इस अधूनिक भारत अधूनिक अधूनिक भारत का इतिहाद से हम लोग पढ़ते हैं जिसको मॉर्डर ने श्री करते मॉर्डर इंडियन हिस्टी करते है इस पोर्डन हिस्टी का क्योंकि एक चीज और मैं बता दो हिस्टी का मतलब होता है तीन इनफर्मिशन अठाथ प्रेस्टनेल्टी टाइम एन इवेन यही तीनो मानभ विकास से सम्मधिर जितनी भी घटनाई होती है उसी को हम लोग हिस्ट्री में रखते हैं तो सबसे पहले हम लोग इसको रेंज करते हैं और यह रेंज कहां से कहां तक है 1707 AD से लेकर के 1947 AD तक के प भारत का जो पॉलिटिकल कंडिशन है सुरुवादी दौर में सीविलाइशन से सुरू होता है जिसको हम लोग आज पढ़ नहीं रहे हैं सीविलाइशन शुरू होता है लेकिन उस सीविलाइशन के बाद का जो सेक्षन है वह सासन विवस्ता की सेक्षन होती है और मधिकाल पूरी तरह से मुस्लिम सासन विवस्ता का चैंदर होता है जो लगवख बार सव सबारा सब्सक्रांट से लेकर के लगवख 1526 तक का जो दिल्ली सलतनांत है उसका पिरियन होता है और उसके बास 1526 लेकर के 8167 तका पूरा इतिहास मुगल के नाम से जाना जाता है उसके पॉ मुगल काल जो 1526 से लेकर के 1857 के बीच का सेशन है उसी में दो पार्ट बार्ट देते हैं और उसको हम लोग अरली मुगल करते हैं और नीचे दीसरी बाला जो दूसरा सेक्षन होता है वह लेटर मुगल याड़ी के उत्तरवर्ती मुगल होता है तो आधुनिक भारत का इतिहास वहां से सुरू होता है जहां से मुगल का लगवग आधा भाग बीच जाता है और उसके बाद लगवग 1857 तक का जो मुगल पिरियर था 707 से वहां से पूरी सासन व्यवस्ता को फॉन्ट करते हैं इसके अंतरगत हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे ठीक है जिसको हम लोग सीलेवस कर सकते हैं सीलेवस का सकते हैं इसमें क्या-क्या हम लोग को पढ़ना होगा तो सबसे पहले होता है लेटर मुगल यानि की उत्तर वर्ती मुगल काल को देखेंगे जो पूरी तरह से 1707 से लेकर के 1857 एडी तक का इतिहास आएगा दूसरा सेक्षन हम लोग का जो होगा वो दूसरा सेक्षन क्या होगा तो यहां पर 1857 का एक विद्रोह है जो इस्ट इंडिया कंपनी के खिलाब विद्रोह माना जाता है बगावत माना जाता है क्योंकि इस्ट इंडिया कंपनी जब आया था भारत तो एक बैपारी की रूप म शुरू किया और फिर वह हश्चेप करते करते यहां के शाषत में इन्वल्व हो गए और शासन अस्थापित किया जो शासन लगबाग सत्रह सो छी आसर से सुरू हुआ और अठार सो संतावन तक इस्ट इंडिया कंपनी का सासन चलता रहा लेकिन अठार सो संतावन में बतता हुआ ठाक्त तो निशित दॉर पर उस वगावत तो इस्ट- 58 कंपनी के एकेंस में माना गया और वह पर सिपा ही बिद्रो कहा गया ठीक है तो यहer To everybody görev 10 57¸ या सिपाही बिद्रो कहा गया और सा बिद्रो सिपाही और विद्रो इसको कहते हैं जो 1857 का सिपाही विद्रो था ठीक है 1857 का सिपाही विद्रो जब ये विद्रो हुआ था इसके समय में या इसके पहले कई अन विद्रो भी हुए थे जैसे की शन्याशी विद्रो था फकीर विद्रो था पूल विद्रो था मुंडा विद्रो था शन्थाल विद्रो था नील विद्रो था भील विद्रो था फरायजी विद्रो था ऐसे सीकुन विद्रो हुआ लेकिन अन विद्रो और 1857 के विद्रो में थोड़ा सा बेसिक अंतर है प्र प्रचल प्राविट हुआ लेखिन इस से पहले और इसके बात में जो चोटे चोटे गितुट प Mormon तो गसा लिया से कि अस्थानिय पंड़ना थे जैसे की वाँ विद्रो या तो छे धर!! अप not है or unbetalo cutting on it कि बिद्रू काoll चब्टर की सिह में हम लोग देखेंगे जो लुबा काफी इंट्रेस्टिट और बडा सेटर होता है जिसमें फीन इन्फ यन फारोमिशन पो हम लोग बेसिकल लिएगा पहला इन्फरमिशन देखेंगे कि वह बिद्रू कब हुआ था दूसरा कहां हुआ था तीसरा उस से रिलेटेट कौन-कौन से प烏ट कल एप्रोच था कौन-कौन से पौल्टीकल घटनाए थी कारन थी उसका इंपक्ट क्या हुआ था तीसरा चेफटर का सकते हैं भारत में इरूपियन ब्यापारी भारत में इरूपियन ब्यापारी कमपनियों का आगमन एवं कि उनके इस्थिति इस्टेटस हारत में इरूपियन ब्यापारी कमपनियों का आगमन कब से हुआ क्या क्रम था जैसे कि इसमें जो आया इस्ट इंडिया कमपनी आया उससे पहले पुर्त की जाये डर्च आये ब्रिटेन आये तेनिस आया फिर उस तरह से कुछ और भी घटनाय होता है उसके साथ तत्कालिक परिस्तितिया कैसी थी अस्थानियस सासकों का इस्थारती कैसा था इन सारी बातों को इसमें हम लोग पढ़ेंगे और इसमें काफी मजा आएगा ठीक है क्योंकि इसमें काफी questions पूछा जाता है हर एक्जाम के लिए question पूछा जाता है जैसे के उधारन के तोर पर मैं आपको बता दू जैसे question पूछा जाता है इस्ट इंडिया company ठीक है कब अस्थापित हुआ था तो इस्थापित हुआ था इस्ट इंडिया company भारत में जब आया उस समय में मुगल सासा कौन था तो इस्ट इंडिया company के समय में जब भारत आया था तो वैसे तो था अकबर सासर लेकिन जहांगीर के इस दरवार में सबसे पालिक सब्सक्राइब करने के लिए वैपारिक फ्यक्टरियों को स्थापित करना और वह सूरत में सथापित हुआ था मश्रूली पाटन में सथापित हुआ ऐसे सवाल पूछे जाते हैं और मैं इसके लिए बहुत सारे को संद भी रिफ्रेंस में बताऊंगा ठीक है उसके बाद चौथा चैप्टर में हम लोग पड़ते हैं ठीक है चैत्रिये के त्रिये सोतंत्र चैत्रिये सोतंत्र राज जैसे की रूप में जैसे कौन कौन से सोतंत्र राज था जैसे एक राज था बेंगॉल ठीक है उसी तरह से अवद उसी तरह से आधरा वाद ठीक है मैसूर मैसूर हुआ फिर उसी तरह से मराठा हुआ मराठा एटीस ये छोटे-छोटे राज जो थे वह इंग्लिस इस इंडिया कंपशन कंपनी जो ब्रेटिस इस इंडिया कंपशन था उसके पैर्लर में खड़ा था तो एक तरफ मुगल था दूसरे तरह ये चोटे-चोटे रीजनल इस्टेट था और तीसरे तरफ जो था इस इंडिया कंपशन के साथ साथ European company था ठीक अन एरोपियन company वह आपस में संघर्स किया और फैनली यहां से एक तरह से एक ऐसा सिस्टम डबलब हुआ जो भारत में कई बरसों तक शाषन किया ठीक है इसके अलावे भी पांचमा टिप्टर में हम लोग और भी कुछ बाते हैं जैसे कि क्या है क्या है क्या क्या है पांचमा नंबर का टॉपिक में हम लोग पढ़ते हैं ठीक है खारत में समाजिक एबम राजनितिक तुद्धार अंदोलर भारत में राजनितिक और समाजिक समाजिक एबम राजनितिक सुधार अंदोलर ये बहुत ही महत्पूर्ण घटना है जो भारत के प्रास्त ततकालिक समाजिक और राजनितिक स्टीटस को बदलने का प्रियास किया क्योंकि इस समय में एक तरफ भारत में शासित ब भारत के जन्मानस थे वो जो सोचते थे वो यह सा लगता था कि वो इसाई बनाने के लिए अपना प्रियास कर रहा है या एकॉनमिक स्टैबिटी को प्राप्ट करने के लिए कर रहा है दूसरी तरह मुगल से जो छोटा-छोटा राज था वो सोतंतर हो चुका था तो वे सोतंतर राज और मुगल आपस में शंघर्स करने लगे एक तरह से एरोपियनों से तो उसके बीच जो विद्रो होता था या ज एक फिलिंग हुआ आखिर क्या कारण है कि हम लोगों के द्वारा सासन के खिलाब उनके सोशनकारी नेतियों के खिलाब जो बगावत करने वाले जो यूनीट है उसको बहुत ही सरलता प्रवक्त दबा देते हैं आखिर क्या कारण है इसी में वो फिलिंग डेवलप्त किया देश में बहुत सारे लोगों के मद में बहुत सारे ऐसे विचार था दी जो सिंबर हुआ था जो मिनिंग्लेस रिचुब से जुड़ा हुआ था तो उसको हटाने के लिए उन्हों ने एक संग बनाने के प्रियास किया और उस से देश में समाजिक और राजनतिक चीतना का रबलपमेंट हुआ और उसके लिए कई संस्थाए बनाए गई ठीक है इसके लिए अस्थापित संस्थाए ठीक है कौन को से संस्थाए थी जैसे के एक जामपल के तौर पर एक संस्था था ब्रह्म समाज ब्रह्म समाज आपको याद होगा ब्रह्म समाज 1828 में बनाए गया था राजराम मोहनराई के द्वारा उन्होंने समाजिक चीतना लाया लर्निंग ओफ रिवाइबल कर सकते हैं संस्कित सिस्टम ओफ एजुकेशन का उसके बाद भारतिय पुनर जागरन की और आग्रसित हुआ पस्मी एजुकेशन को मोडिवेट किया लोगों में जो समाजिक रिवाज था जो कुपर्था में डबलक्ट हो गया था उसको हटान के लिए का भियान चलाया एक ऐसा कैमपेंड चलाया कि नया समाज बनने लगा ठीक है उसी तरह से एक संस्था बना था और ये समाद और ये समाद ये बना था 1875 में स्वामी दयानन सरस्वती ने इस संस्था को बनाया और स्वामी दयानन सरस्वती ने भले ही बैक टू बेदों की प्रमोशन पर ध्यान दिया उन्होंने बैदिक कल्चर को फिर से स्थापित किया लेकिन सोराज की बात कहा उन्होंने जनता में ये बताया कि आखिर शत्ति क्या है और इस पे लिए उन्होंने अपना एक वर्क वाट पब्लिश्ट किया जिसका नाम था सत्यार्थ प्रकास आज जो भारत के कई भागों में अलग अलग भागों में संसार के अलग अलग छत्रों में या देशों में डी ए भी का कॉंसेप्ट है उसकी सुरुवात आर्ज समाज के बैनर तले ही हुए था भले उसका पहला ब्रांच लाहॉर में लाला लाज परत्राई के एजुकीशन सेंटर बना हुआ है उसी तरह से एक संस्था बना राम क्रिश्न मिशन था राम क्रिश्न मिशन ये राम क्रिश्न मिशन 1897 में बना था और राम क्रिश्न मिशन एक ऐसा संस्था थी जिसमें स्वामी बिवेक आनंद ने लोगों को बताया कि स्याव सीवा और त विचारधारा को वैदिक संस्क्ति को बढ़ाने के लिए विश्व अस्तर पर एक कॉन्फरेंस वा था शिकागो में 1893 में वहां जा करके उन्होंने विश्व अस्तर पर हिंदू संस्क्ति को वैदिक संस्क्ति को अस्थापित किया था तो ऐसी बातों से ऐसे संस्थाओं से द सत्य सूधक समाग 1873 74 में बना था और ये संस्था समाज में जो ब्रह्मनीकल सुपरमैसी था उसके खिलाप एगेंस किया एक अभियान चलाया और जो सूसित बर्ग था जो डिप्रिस्ट क्लास के लोग थे उनको समाज के मुक्धारा में लाने के लिए एक प्रियास किया हिंदूों के साथ साथ हिंदूों में जो डिप्रिस्ट क्लास थे उनको समाज के मुक्धारा में लाने के लिए अभियान चलाया पुरुसों के साथ साथ इस्तरियों के एजुकेशन पर बिसिस बल दिया जोतीवा रौब फूले इसके जनमदाता थे उसी तरह से एक और कि यू सोग पी कल कि यू सो साइटी यू सो फीकल सोसाइटी या सो फिकल सो साइटी और सौफिकल सोसाइटी 1875 में बना और इनोंने भारत में अध्यात्मिक राष्टवाद को सुर्वात कि अबीको बाए बहुती इंपॉर्टेंट सेक्षन ता या जिसमें लोग अब तक राष्टियता को भूल चुका था या राष्टियता उसके मन में क्रियेट नहीं हुआ था लेकिन इस संस्था ने सबसे पहले राष्टियता को अध्यापमिक मार्ग से जोड़ने का प्रियास किया इसके बहुती प्रवल समर्थक थे एनी वे से जो आयरलेंड की थे लेकिन भारत आने के बाद इन्होंने जन जन तक इस संस्था को पहुँचाया उसी तरह से एक और संस्था था जिसका नाम था अलीगड अलीगड अंदोलन ये बना 1875 में शर्षयद अहमद खां के द्वारा बनाया गया जिसमें मुस्लिम समाज को भी समाज में आधुनिक्ता के प्रती आकरसित करने का प्रयास किया AMU अलिगड मुसलिम इन्वर्सिटी बनाया गया ठीक है तो ऐसे संस्था मिला तो भारत में बहुत ऐसे वेवस्थाओं में बहुत ऐसे बिचारों में सुधार आया जो भारत के लिए अविशापित होता जा रहा था और एक नए भारत को बनाने में एक नव निर्मान करने में एक नीव का काम किया उसी तरह से एक संस्था था इंडियन एसोसियेशन जिसका नाम इंडियन एसोसियेशन था एसोसियेशन या संस्था एक ऐसा काम किया जो 1886 में बना था सुरेंद्रनाथ बनर्जी के द्वारा जो पहली बार पहली बार भारत में फॉर्स टाइब एक ऐसा मंच तयार किया जो पॉल्टीकल प्लेटफॉर्म मना और इसके मार्धियम से जो इस था जो प्रशासनिक सेवा थे उसमें भारतियों के प्रतनिधी को हिसेदारी को सुनिशित करने का मांग किया साथ हिसाथ इंडियन सिविल सेवा परिक्षा में भारतियों के लिए जो उम्र निर्धारित किया गया था उसमें लॉर्ड लीटर ने कमी कर दिया था उस कमी को बढ़ानी के लिए अर्थात उम्र सीमा में बिर्धी की मांग की गई ये काफी क्रांती लाया खास करके पढ़े लिखे समाज में और सबसे बड़ा क्रांती लाया इंडियन इंडियन नेशनल इंडियन नेशनल कॉंग्रेस जो 1885 में बना और फिर यहीं से शुरू होता है भारत में राश्टिय अंदूलर तो यस चेप्टर में इसके अलावा भी बहुत ऐसे संस्था है बहुत ऐसे अर्गिनाइशन है जो भारत में राजनितिक और समाजिक चीतना को डवलप किया जिसको कह सकते है राश्टबात को लाया प्रेश की सुतंदरता हुई इसके अलावे एक और खास बाते हैं कि भारत में छोटे छोटे राज्यों का जब उदय हुआ तो वहाँ पर इस इंडिया कंपनी के समाप्ती के बाद 1857 में ब्रिटिश क्राउन डारेक्ट भारत पर सासन करने लगा पहले 1857 तक इस इंडिया कंपनी जिस रूप में सासन करते थे उससे एक नया स्वरूप आया और वह सिप्ट हो गया एक बहुती शांतिपुन धंग से सासन का विकेंद्री करन हुआ शांतिपुन दाहस्तांतरन हुआ और इस इंडिया कंपनी से डारेक्ट क्राउन ताज ताज मतलब विक्टोरिया के हाथों में चला गया और फिर सासन के एक नई अनभूती आया शासन का एक नए सिस्टम आये जिसको बिटिस राज कहते हैं और बिटिस राज और इधार श शांति लाने के लिए खास करके समाजिक और राजनितिक चेतना लाने के लिए जो आंदुलन हुआ उस आंदुलन को हम लोग क्या काते हैं समाजिक और राजनितिक सुधार अंदुलन ठीक है इन संस्थाओं में हम लोग राश्ट्य कॉंग्रिस तक आये हैं और राश्ट्य की आंदोलन की प्रमुख घटनाओं में क्या हम लोग पढ़ेंगे तो राश्टी progressiveि की प्रमुख घटनाओं में प्रमुख घटनाओं गटना है यह कब से कब तक हुआ 1885 से लेकर के डारेक्ट 1947 एडी तक की घटना होगी और इसको हम लोग पहुती systematic ध्रंग से पढ़ेंगे और इसमें हम लोग क्या देखेंगे इसे काफी questions पूछे जाते हैं चाहे वो teachers का entrance exam हो B8 का entrance exam हो SSC CGL level का हो या intermediate level का हो या SI का exam हो यहां तक की PCS का exam हो इस section से बहुत सारे questions बहुत ही important section है बहुत सारे questions पूछे जाते हैं और इसको हम लोग तीन भागों में बाट कर पड़ते हैं पूरे section को हम लोग first stage में बाढ़ते हैं 1885 से लेकर के 1905 के page को फिर पढ़ते हैं 1905 से लेकर के 1919 के page में और फिर पढ़ते हैं 1919 से लेकर के 1949 तक और लास्ट हम लोग पढ़ते हैं 1949 से लेकर के 1947 तक चार section में पार्ट करके पढ़ते हैं B हुआ C हुआ और D हुआ अब इस section को हम लोग क्या कहते हैं इसको उदार वादी यूग कहा जाता है उदार वादी यूग इसको ठीक है इसको कहते हैं प्रतिक्रिया वादी प्रतिक्रिया वादी ठीक है यूग कहते हैं इसको गरम गरम दल का यूग भी माना जाता है इसको क्या माना जाता है गरम दल का यूग भी माना जाता है गरम दल का यूग ठीक है इस यूग को और इस यूग को दोनों यूग को कहा जाता है गांधी वादी यूग यूग क्यों गांधी वादी कहा जाता है तभी यानि कि महात्मा गांधी के द्वारा महात्मा गांधी के द्वारा राश्टिये आंदोलन का नत्रित्व किया गया इस यूग में क्या कहते हैं इसमें गरम अन्थी राश्टवादियों द्वारा नत्रित्व किया गया और इसमें फुदारवादी राश्टवादियों द्वारा राश्टिये आंदोलन का नत्रित्व किया गया इस तरह से तीन गांधी गांधी जी का जब आगमन हुआ तो गांधी जी इस राष्टी अंदुरन को एक नया श्वरूप प्रदान किया और देखते देखते अंग्रेज धीरे-धीरे अपने शाषन के निती में चेंज लाया और वह सोचने लगा कि भारत में शाषन करना इतना आसान नहीं है और भा भारत में नहीं नहीं इंट्रोडेक्शन हो रहा था नहीं ने विचार धारा आ रहे थे जैसे कि नॉन कॉपरेशन सत्यागरा ठीक है सबीने अभग्या का कॉंसेप्ट इन सारी बातों को लेकर के एक नया विचार धारा डबलब्ट हुआ अब इसमें हम लोग क्या देखते है कि फ़र्स्ट पेज में कोच महत्पूर्ण घटनाओं का क्रम में हम लोग पढ़ेंगे इंपॉर्टिन्ट इवेंट करके हम लोग देखेंगे क्या क्या देखेंगे जैसे की एक घटना है पार्टिशन और बंगाल का पार्टिशन और और पेंगौल का हुआ यहां से सवाल पूछा जाता है कि जैसे की पार्टिशन और बंगाल जो है कब हुआ 1905 में ठीक है पार्टिशन और बंगाल पर हम लोग चर्शा करेंगे क्या करेंगे कब हुआ इसका डिलीजन क्या हुआ इसका इंपक्ट हुआ क्या हुआ जैसे स्वादेशी आंदोलन आया तो स्वादेशी आंदोलन कब हुआ 1905 से ले करके 1906 तक हुआ फिर उसी तरह से ठीक है मुस्लीम मुस्लीम लीग के अस्थापना हुई आखिर इसका उदेश क्या था कब हुआ क्यों हुआ इन सारी बातों को देखेंगे फिर चौते नम्मर में हम लोग इसकी घटना देखेंगे सूरत विभाजन का घटना जो काफी इंपॉर्टेंट है कॉंग्रिस को यहाँ पर दो भागों में बाठने में मतलब मजबूर हो गया एक गरम दल था यहाँ पर आइन सी आई एन सी गरम गरम दल और एक गरूप आई एन सी का नरम नरम दल में विभाजित हो गया फिर और भी कई घटना है एक इंडियन इंडियन कॉन्सिल एक्ट बना 1909 में जिसको कहा गया मारले मारले मिन्टो मिन्टो सुधार अधिनियम मारले मिन्टो सुधार अधिनियम ये क्या था इसका में फीचर क्या था जैसे पहली बार कॉंग्रिस को एह अहसास हुआ कि भारत में राष्टी अंदूलन के दो चैनल है एक चैनल ठीक है हिंदुओं के परतनिदी के रूप में आई एंसी है और दूसरा चैनल जो है वह मुस तरक अधिकार यहां पर मिला ठीक आशीं तरह से दिछी गार्स नी ड समय निली चैनलीOWार्ग कवज अब दिल्ली दर्मार एक सेरोमनी था जो उनीटिर में हुआ था और यहां से सवाल पूछा जाता है कि क्या हुआै दिल्ली दर्वार में यहां पर क्या हुआ तो भारत में जो पार्टिश्व बंगाल हुआ था उसको भंग करने का क्वोसना किया गया। दिली कोट में उसी तरह से यहां पर अंदोलन का एक नया स्वरूप डबलब्ट हुआ और वह स्वरूप था ठीकर क्रांतिकारियों का और जिसकी शुरुवात हुई गदर गदर पार्टी एवं आंदोलन से गदर पार्टी एवं आंदोलन से और वो कब बना 1913 में बना लाला हर्द्याल और सोहन सिंग भखना के द्वारा अमेरिका में इस संस्था का स्थापना किया गया था जिसका उदेश था भारत में क्रांतिकारी रूप से एक ससस्त विद्रों के माध्यम से भ वर्ष्ट वर्डवार सुरू हो गया 1914 में और उसके कारण जो क्रांतिकारी गतिवीधिया थी उसको सीज कर लिया गया उसके सारे ऑथरिटी को गिरफ्तार कर लिया गया किसके दौरा बिटेस होकुमत के द्वारा और इस तरह से गदर पार्टी खतम हो गया इसके बाद एक और घतना होती है यहां पर आठमी नंबर का थेकर आड मेर का होता है क्या यहां पर भारत में जब गदर पार्टी का नियंतर्न होने लगा 14 में तो लोगों के मन में के आया कि क्रांती ही हमारा उपाय है राष्टिय अंदूलन में सोराज के लिए लेकिन कॉंग्रिस यह ताय किया कि हम लोग ऐसा नहीं करेंगे हिंसात्मत बेवस्था को हत्यार नहीं बनाएंगे और एक संबेलन हुआ लखनो में जिसको कहा गया लखनो अधिवीशन ठीक है जिसको क्या कहा गया लख लखनो प्याक्ट कहा गया ठिक है लखनो अधिवीशन from लखनो टैक्ट बना यह बना कब 1916 में लखनो प्रक्त पहुं थी ज्यादा important है यह घटना लखनो प्यक्त एक तरह से एक agreement था जो किसके बीच हुआ था यह हुआ था I and C और मुस्लिम लीग के बीच हुआ था ठीक है एक लीग के बीच एक समझाता हुआ था सम थोता हुआ था जिसमें सुराज को लिकर के नाइफ नम्मर की घटना है ठीक होम रूल लीग ओम रूल लीग एबम ओम रूल लीग एबम अंदूलन था ओम रूल लीग ओम रूल लीग एबम अंदूलन अंदूलन बढ़ा था 1916 में जिसके दो थे एक था बाल गंगाधर तिलक और एक थे एनी बेसेंट एक तो एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक ने इसको शुरू किया था फिर था चंपारन सत्यागरा की शुरूआत हुई चंपारन सत्यागरा कब हुआ था क्यों हुआ था इन सारी बातों को चंपारन सत्यागरा यह कब हुआ था नाइंटीन सेवेंटीन में हुआ और यह म के कांधी की द्वारा चलाए गया यह फॉस्ट पहला पहला सवीने अवग्या अंदोलन था या पहला सभीने अभग्या अंदुलन था तो चंपारन में गांदी जी ने फॉर्स टाइब भारत के पॉलिटिक्स में एक सत्यागरह सब्द जैसे अंदुलन को लेकर गाया उसी तरह से यहां पर खेरा अंदुलन हुआ खेरा अंदुलन जो 1918 में हुआ फिर उसके बाद अह अंदुलन हुआ यह भी हुआ 1918 में और इस दोनों में गांधी जीनेगी नित्रुत किया था एम के गांधी और इसका अंतर क्या था यहां पर किशानों ने भरपूर शाहता किया किशानों को लाब मिला और यहां पर मील मजदूरों को लाब मिला था जिसमें बोनस देने की बात कही गई थी था टीन नंबर में एक महादपूर घटना है ठीक है एक इंडियन इंडियन फूर है फिर निस से 619 में ही रॉल्ट हो रोल Bridge टॉर्ट हुआ जालिया जालिया वाला बाग हत्याकान जालिया बाला बाग हत्याकान भी 1919 में तीर अप्रील को हुआ था जालिया बालग में इस तीनों घटना से महत्मा गांधी का म के गांधी का विचार और सक्यों कात्मत हो गया और फिर एक तरह से खिलाफत के मातिम से भारत में एक आंदूलन चलाया और वो कौन कौन से आंदूलन था ठीक है जैसे की एक एक जामपल के तौर पर एक आंदूलन हुआ खिलाफत आंदूलन वो आंदूलन का हुआ उनीस सा उनीस में हुआ फिर हुआ और साहयोग आंदूलन आंदूलन उनीस सा बीस में हुआ फिर इस आंदूलन का एक घटना था चोरी चोरा एक आंदूलन हुआ ठीक है कि अश्रयूग अंदूलन के बाद एक अंदूलन हुआ इसका नाम था और फिर चौरी-चौरा के बाद खटना का 12 फरबर उनिस सब मतलब 22 इस अंदूलन को श्थगित कर दिया गया तो फिर एक नया एक बर्ग क्रियेट हुआ जिसका नाम सा सौराज पार्टी सौराज पार्टी बना और सौराज पार्टी कब बना उनिस्थ टैस्श्वी में बना तो अंदुलन का एक नया स्वरूप सामने आया ठीक है तो गांदी जी जेल में वैसे थे लेकिन बाद में सोराजिस्टों को काफी लाव मिला लेकिन इस अंदुलन की गतिविदियों को दूर करने के लिए ब्रेटिस सरकार ने एक नया चैनल क्रियेट किया और वो कमीशन की से रूप में था साइमन कि कमीशन का जब भारत में आगमन हुआ गठन हुआ 27 में और आया 1928 में इसका जोरदार धंग से भारत के लोगों ने बिरूद किया था और बिरूद करने के बाद एक नया सिस्टम डबलब्ट हो गया और अंग्रीजों को लगा कि इसका बिरूद क पारत में संब्यदानिक शुधार संभव नहीं था इसलिए कॉंग्रेश निस का फुल कर भीरोद किया लेकिन नहरू रिपोर्ट के माध्यम से नहरू हुआ है रिपोर्ट के माध्यम से उनीा गांदि एक ए ll य ऐ एन्सीच ने एक सम्विधान डिपरजोंड या लेकिन इस्का समाथी नहीं मिला और इसलोग फैयलियोह फुर्ण को मिला और वो गोल था सोराज की पुर्ण है सोराज जिन की मांग की गई और सोराज की मांग नाइंटीन ट्वैंटीन हमाता लाहौर में यहाँ पुरी आजादी की मांग की गई भले भारत को आजाद नहीं मिला था यहां से अंदोलन का एक नया स्वरूप शुरू हुआ और अब नॉन कॉपरेशन के बजाए यहां सिविलता की बाद सिविलाइजिशन की बाद कही गई यानि कि बैवहारी कुरुबक प्रिटिस कानून का विरूद करने का निरने लिया और फिर शुरू हुआ इसमें में नमक जैसे आधारवुत बस्तु पर कर लगाने के कारण नमक सत्यागरा जो शविने अवग्यां दूलन था जिसका नाम था सिविल इस और विडियन्स मोहमेंट यह एक ऐसा अंदूलन था स्वावी ने ठीक है अवग्यां अंदूलन शविने अवग्यां दूलन 1930 में हुआ था जिसमें नमक कानून को रोकने के लिए तोड़ने के लिए नमक बनाया गया तो गांदी जी का यहां पर एक नया जन्म हुआ का सकते हैं नया उद्य हुआ इस रूप में कि नया विचारधारा क्रियेट हुआ यहां पर क्या था और सरकार की नीतियों को शहयोग नहीं करेंगे लेकिन यहां पर क्या करेंगे साहयोग के बज़ा अवग्यां करने की बात आई तो ये एक नया विचारधारा था सत्यागरह पहले फिर नॉन कॉपरेशन फिर अवग्या ठीक है इसी पर सरकार को ध्यान देना जरूरी हो गया लेकिन गांधी जी के विचारों से काफी भैवित हो करके संब्यलन आज यूजित किया गया जिसको कहा गया रहां टेबल टेबल ऑफ्रेंस कउन्फरेंस यह कहां हुआ तो लंदन भी हुआ उनी सौंश्व अतीस से लेकर के 1932 के यह तीनु शंब्यलन तीन सम्मिलन हुआ था फॉस्ट वार नाइन्टी थार्टी में सकेंड हुआ 1931 में और थार्ड हुआ 1932 में लेकिन सकेंड बाला जो था ये काफी इन्पोर्टेंट रा इसलिए कि कॉंग्रिस का परतंदी गांधी जी उसमें सामिल हुए थे ठीक है और लास्ट सिक्षिन में जब हम लोग देखते हैं 1932 के बाद का इंडियन कॉंसील एक्ट आया उन्हीं सब 35 में और अंदुलन के स्वरूप को नया स्वरूप परदान किया नया एक तरह से का सकते हैं इसका नाम था इंडियन नेशनल इंडियन कॉंसील एक्ट बना इंडियन कॉंसील एक्ट बना कब इंडियन कॉंसील एक्ट जब 1935 में हुआ 35 में इसके पहले बहुत ऐसे नीती भारत में बनाए गये थे जिसमें एक था कॉमनल एवार्ड 1932 में एक क्या था कॉमनल एवार्ड बना था एवार्ड 1932 में बना था इसी का सॉलूशन करने के लिए एक पूना पूना पैक्ट आया था महत्मा गांधी और पी आरंबीद करके बीच में जिसका सॉलूशन पूर पर तयार हुआ 1935 में जिसमें दो तीन बातों को कही गई थी जिसमें यूनि को आटोनूमस परफर दिया गया था लेकिन सकेंड वर्ड वार 1949 में सुरू हो गया और सेकेंड्ड वुल्ड वार ने भारतियों का ठीक है मनुबल को तूर दिया ततकाल क्योंकि भारत के संदर में जो आशा थी कि इन्डियन कॉंसिल एक उनिस सब 35 कि तार अरे निभारत क किसी भी तरह का बीना कोई सलाह किये बीना युद्ध में ब्रीटें भारत को सामिल कर लिया पिर भारत में सबीने अबग्या अंदोलन की तरज पर ईक तरह से कर शक्ति हैं बेख्टी का सत्याग्रा अंदोलन हुआ लेकिन उसी दोरान British सरकार ने अगास्त ओफर दिया भारत में लेकिन Dominion की बात को भारल सरकार ने मतलब इंडियन कॉंग्रेस ने सुविकार नहीं किया था और Dominion का स्थान पर कंप्लीट इंडिपेंडेंडेंस की बात 1929 में ही कर चुका था इसलिए 1940 के ब्रिटिस सरकार के डोमिनियन का ओफर को ब्रिटिस क्या करते हैं इंडियन कॉंसिल इंडियन कॉंग्रेस रिजेक्ट कर दिया फिर 1940 में ही सोतंत्र पाकिस्तान की मान की गई थी मुसलिम के द्वारा यहां पर दो तीन बाते एक क्रांती था व्यक्ति गत्र सत्याग्र जो 1940 में हुआ था दूसरी घटना हुई थी अगस्त आफर था जो 1940 में ही हुआ था और तीसरी था सोतंत्र स्वतंत्र पाकिस्तान की मांग यह हुआ 1940 में किस ने किया था स्वतंत्र पाकिस्तान के बाद तो अली या मुहम्मद अली इनना ने किया था क्योंकि अगस्त उफर में दोमिनियन की बात कही गई थी डोमिनियन इस्टेट की बात बेटिश सरकार्निक कॉंग्रिस को दिया तो यहां पर मुस्लिम लीग को लगा कि कहीं कहीं ऐसा नहों कि डोमीनियन कॉंग्रिस स्विकार कर लेगा लेकिन पाकिस्तान के मुस्लिम लीग ने इसको अपना एक लक्ष बतायते हुए अलग पाकिस्तान की मांग कर दी इसके बाद कॉंग्रिस का एक और गर्ग था जो आई ने बना तो फॉर्मिशन ओफ या और मिशन ओफ इंडियन नेशनल आर्मी 1943 में बना किश के द्वारा तो S.C. बोस के द्वारा पनाए गया S.C. बोस के द्वारा आजाद हिंद फौज की का गठन हुआ और यह तो एक तरह से पूजितिव नहीं था कॉंग्रिस के नजर में लेकिन देखा जाए यह इसका असर बहुत जादा हुआ क्योंकि ब्रिटेन की खिलाब जर्मानी और इटली का ठीका तमर्थन जो था इंडियन नेशनल आर्मी को यानि के आई एने को मिल गया परिनाम यह हुआ सब्सक्राइब में एक सोतंद गॉवर्मेंट बनी और वहाँ पर भारत में एक नया क्याबिनेट मिशन भेजा हाई पावर कमिशन था जो 1946 में बनाया भेजा गया था इस कमिशन में दो बाते कही गई थी एक संबीधान सभा के अस्थापना हुई अस्थापना हुई और एक सोतंत्र रूप से आस्थाई सरकार बनी ठीक है औससाई सरकार बनी जिससे यह तै हो गया कि जून 1940 तक भारत को आजाद कर दिया जाएगा लेकिन मुस्लिम लीग के जो दिल में कला था कि वह सोतंत्र पाकिस्तान की मांग करेंगे सोतंत्पाकिस्तान के लिए अंदुलन आरं भी कर दिया उशी का परिनाम था कि लास्ट फेज में एक मांट बेटेन योजना आया मांट इस पैटेन योजना आया कब 1947 में और 1947 के ताथ इस योजना के ताथ भारत एक राष्ट नहीं दो राष्ट बना भारत और पाकिस्तान नए डोमिनियन बने और भारत की आजादी के साथ पाकिस्तान की आजादी मिली और भारत का डोमिनियन राष्ट बन गया और इस तरह से मुस्लिम फिर भी जो भी हो वास्तिविक्ता यही था कि 15 अगस्त 1947 को भारत एक तरह पाजाद हुआ तो दूसरी तरह भारत पाकिस्तान के रूप में दो राष्ट के रूप में विवाजित हुआ तो इस बातों को सिलेबस को ले करके हमने जो लगभग 1707 से ले करके जो सिलेबस स्टेंड किया है अगली क्लास से हम लोग क्या करेंगे एक एक टॉपिक को डिसकसन करेंगे पढ़ेंगे और डिटेल से पढ़ेंगे और वादा करते हैं आपको कोई भी बोरी नहीं होगा और स्कास करके आपके लिए बहुती इंफॉर्मेटिट क्लास सोगा इसमें बहुत सारी information होगी बहुत सारे क्मस आएंगे और हर एक जाम के लिए ठीक है बहुती बहुती महत्पूर्ण होगा तो इसी के साध आज का पार्ट हम हम लोग से Thank you very much.